Hey guys, I hope you all are well. यदि आपको अपनी स्किन के ऊपर एक ग्लो चाहिए या फिर आपकी स्किन पे हो चुके हैं अराउंड लिप्स के अराउंड हो चुके हैं dark patches, जो कि दिखने में अच्छे नहीं लगते क्योंकि हमारी पूरी स्किन ग्लो करती है, बस हमारे जो लिप्स के अराउंड होते हैं ना वो ही काले हो, काला ही पन दिखता है, उसमें dark patches दिखते हैं जो कि अच्छे नहीं लगते हैं। मैं आपको एक ऐसी रेमेडी बताऊंगी जो इंस्टेंट आपको रिजल्ट देगी और बहुत ही अच्छा ग्लो भी देगी और आपके सारे dark patches सब रिमूव हो जाएंगे। तो मैं आपको बताती हूँ मेरी एक रेमेडी जो कि मैं बहुत ज़्यादा फॉलो कर रही हूँ, जो, जो कि मैंने हफ्ते भर फॉलो की थी, उसके रिज़ल्ट मुझे बहुत अच्छे मिले थे। मेरे जितने भी डार्क या अफेक्टिव एरिया थे वो सब रिमूव हो गए थे। तो उसके लिए आपको लेना है एक चम्मच राइस फ्लोर, एक चम्मच ऑरेंज पील पाउडर और लेना है आपको पोटैटो जूस। जो पोटैटो जूस होता है ना, पोटैटो जूस भी लेना है आपको एक चम्मच। उसके बाद आपको डालना है ऑलिव ऑयल, उसके बाद डालना है आपको दो चम्मच रोज़ वाटर। उसको अच्छे से मिक्स करके एक थिक सा पेस्ट रेडी कर देना है। आपका ये रेमेडी रेडी हो चुकी है। इसमें सब कुछ इंग्रेडिएंट्स बहुत ही ज़्यादा नेचुरल है और बहुत ही ज़्यादा आपकी स्किन पर काम करेंगे। जो राइस फ्लोर होता है ना वो स्किन वाइटनिंग का काम करता है, जिससे कि हमारी स्किन जो होती है ना वो लाइटिन होती है, मतलब जो एरिया हमारा डार्क होगा वो लाइटिन होगा। और जो ऑरेंज पील पाउडर होता है ना वो स्किन को हाइड्रेट करता है, एक मॉइस्चराइज देता है, ग्लो देता है, जो भी आपकी एलर्जी होती है उसको रिमूव करता है। और जो पोटैटो जूस होता है वो pigmentation, dark patches, dark spot, इन सारे एरिया के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, इसलिए हम पोटैटो यूज़ करते हैं। उसके बाद जो ऑलिव ऑयल है, आप ऑलिव ऑयल के अलावा कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि एक ऑयल होना हमारी स्किन के लिए अच्छा होता है, ताकि जो भी डार्क स्पॉट हो, dark patches हो, उन सबको रिमूव करने में वो हेल्प करता है। उसके बाद जो रोज़ वाटर लिया था वो रोज़ वाटर तो हमारी स्किन के लिए अच्छा ही होता है, एक टोनर की तरह काम करता है। तो आपको इफेक्टेड एरिया पे ही इस पेस्ट को अप्लाई कर देना है, पैक को लगा देना है। यदि आपने पूरे फेस पे लगाना चाहे तो वो भी लगा सकते हैं, बट जहाँ आपके dark patches हों उस जगह ज़रूर लगाना और हफ्ते में दो बार ज़रूर अप्लाई करना। इसकी इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए आपको तो आप डेली अप्लाई करें अपनी स्किन के ऊपर। वैसे आप हफ्ते में दो बार ज़रूर यूज़ कर सकते हो। मेरा करंट फेवरेट फेस पैक है ये, क्योंकि इसमें जितने भी डार्क एरिया होते हैं मेरे वो सब कवर हो जाते हैं, सब रिमूव हो गए हैं। मुझे टू वीक हो चुके हैं इसे अप्लाई करते हुए। फिर जब ये दस मिनट के बाद ड्राई हो जाए, आप उसको वेट वाइप से इसे रिमूव कर देना या फिर कुछ भी गीला कॉटन लेना कपड़ा, उससे इसे रिमूव कर देना। आप देखोगे कितना प्यारा सा ग्लो मिला था मुझको, एकदम इंस्टेंट ही मुझे इसके रिज़ल्ट मिल गए थे और बहुत ही ज़्यादा सटल सा प्यारा सा ग्लो मिलता है। स्किन भी एकदम लाइटिन होती जाती है, जितने भी dark patches होते हैं ना वो भी एकदम रिमूव होंगे। उसके बाद आपको मुंह वॉश कर लेना है। जब आप देखोगे आपकी स्किन भी हाइड्रेट होगी, वाइटनिंग लगने लग जाएगी। देखो मेरे जितने भी dark patches थे वो लाइटिन होते जा रहे हैं, क्योंकि मैं इसी पैक को हफ्ते में दो बार ज़रूर यूज़ करती हूँ ताकि मेरी स्किन लाइटिन होती जाए और मेरी स्किन भी गोरापन दिख रहा है, मेरी स्किन पे एकदम लाइटिन दिख रहा है, वाइटनिंग दिख रही है स्किन। तो ये पैक ज़रूर अपने रूटीन में यूज़ करना, क्योंकि आपको इसके रिजल्ट बहुत ज़्यादा अच्छे मिलेंगे।
और सब कुछ जितने भी आपकी डार्क या इफेक्टेड एरिया है आप उस जगह भी इस पेस्ट को लगा सकते हो, जैसे कि एल्बो हो गया आपकी और नेक हो गया, बैक नेक हो गई, उस जगह भी आप लगा सकते हो। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। बाय।